आज मौसम चक्र में तेजी से बदलाख हो गा है ऐसे में किसानों को विपरित मौसम में तयार होने वाले फसनों के बीज लगाने की जरुवत है इस देशा में किसानों को सीथी बुआई के लिए लगातार प्रित किया जा रहा है किसानों की आय दुगनी हो इसके लिए फसल की नई किस्म एवं नई बुआई की वीधियों पर बढ़ावा दिया जा रहा है जलवाई अनुकूल खेती ज्यादा से ज्यादा किसान करें इसके लिए इन्हें प्रशिक्षन और परी भ्रमन कराये जा रहा है फलसरूप, सिले के कई किसान आज प्रशिक्षन प्राप्त कर जलवाई अनुकुल खेती जैसे धान की खेती, गर्मामू, हल्दी की खेती, अंतरवर्ती खेती, आधुनिक तक्निक से, जीरो टिलेस से और हैपी सीजर से थान इवं गिहू की खेती कर आर्थिक समर्धी की और अगर सर हैं पराप्त कर रहे हैं अब हृष rage सा हमुआ अब बहुत ऊइस गरया, परसाहन के लिए तो यह जो तीन बार तुराई कर लेते हैं, तो लेंगे आलू लेंगे आने वाले क्रॉपिंग सीजन में उसमें नाइट्रोजन की मात्रा कम करनी पड़ेगी यह देखें नोड मैं आपको दिखा रहा हूं यही जो है राइजोपियम बैक्टेरिया के दौरे जो सुजा सुजा नोड से बाकी रूट से और यह यह प्रॉपर तेसा ट्रेंव के लिए हम टाइम टू टाइम मिलते रहते हात्मा के लोगों से जाते रहते हैं। मिलेंगे द्रूपर ट करता हुआ ह tractaken बाइज और और यह देखें Teluk a pad्डॉर मनें किया-दियाउम-मारा इस थीजलकिस करने के बाद हमारा यह यह इस पहले जो हमारा उबज था वो कठे में 70 किलो करीब आते थे और अभी जो हमारा उबज है वो 116 कुंटल 26 किलो आये हैं और उसे हमको बहुत ही फाइदा मिला है मैंने हल्दी का खेती किया हूँ और उपज भी अच्छा है तीन महिना हल्दी का हो गया है रुपा हुआ और दो महिने के बाद हल्दी के खेती से पहुत फाइदा है इसमें जो है कि नहीं से इल्ड जो आता है कि नहीं से कम आवेगा तो 5-6 कुंटल के कठा आता है और जब इसको हम लोग कच्छा भाव बेचते हैं तो कम मिलेगा लेकिन सुखा करके इसको जब तयार माल बेचेंगे तो अधिक फादा है इसमें बेनी फीट है किसान लोगों को जो 4-5 कुंटल कच्छा माल में एक कुंटल सोट होता है वीज उपचार करके लगाए थे नहीं हल्दी को बेचेंगे लिए बज़ार में कोई दिकत नहीं है कच्छा भी माल बिखता है और सुखा हुआ हमेशा बनी रहती है किसान भाई जलवायों के अनुकूल फसल चक्र अपनाने से लागत कम आमदनी स्यादा मिलेगी